हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप सभी को हाल ही में हुआ रशिया यूक्रेन वॉर तो याद ही होगा, लेकिन क्या आपको यह पता है कि इस वॉर ने ही aliens को पृथ्वी से कांटेक्ट करने से रोक रखा है? No, I am not kidding. Basically इस वॉर के दौरान अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट यानी कि UFO एक्सपर्ट जिनका नाम है Nick Pope, उनका यह कहना है कि aliens जो कई लाइट ईयर्स दूर से हमारे पृथ्वी पर नजर गड़ाए बैठे हैं, वो इन दोनों कंट्रीज के primitive behavior को देखते हुए हमसे अपना प्रेजेंस छुपा रहे हैं। I know सुनने में थोड़ा सा इलॉजिकल लग रहा है, राइट? मतलब अब तक तो हमें alien का ए तक नहीं पता, तो कैसे कोई इतनी बड़ी बात बोल सकता है? लेकिन रिसेंटली हुए एक स्टडी के अनुसार हमारे मिल्की वे गैलेक्सी में चार ऐसे प्लैनेट्स हैं जिस पर ऐसे एडवांस्ड alien सिविलाइजेशन पनप रहे हैं जो कभी भी हम पर हल्ला बोल कर सकते हैं। What if उन प्लैनेट्स में सिर्फ alien लाइफ ही नहीं बल्कि इंटेलिजेंट alien लाइफ मौजूद है जो कि हमारे सिविलाइजेशन पर जंग छेड़ देते हैं? क्या आज की तारीख में हम इन एडवांस सिविलाइजेशन के साथ मुकाबला करने के लिए रेडी भी है? क्या हमारे पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है जो हमें इनसे बचा सके? और हमारे दुनिया का प्रोटोकॉल क्या होगा? क्या गवर्नमेंट्स इधर के उधर हो जाएंगे? वो किस मेथड से इनसे मुकाबला करने की सोचेंगे? क्या ये सब प्रिपेयर्ड है भी कि नहीं? वेल, आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल यही फाइंड आउट करेंगे। So let's get started. So friends, alien इस वर्ड के बारे में सुनते ही I am pretty sure आप सभी के दिमाग में एक इमेज सा क्रिएट हुआ होगा, एक बहुत ही बड़ा सिर, कलरफुल बॉडी, किसी टेनिस बॉल जितनी बड़ी बड़ी आंखें और सर के ऊपर लगा हुआ कुछ ऐसा ही एंटेना, राइट? अब ऐसा होगा भी क्यों नहीं, क्योंकि बचपन से लेके अब तक हमें सारे मूवीज, टीवी शोज में aliens ऐसे ही दिखाई गए हैं। लेकिन let me remind you, असल में पृथ्वी के बाहर पूरे ब्रह्मांड में exist करने वाली कोई भी living thing is nothing but alien. और फिर चाहे वो हम जैसे इंसानों जितने बड़े जीव हो या हम जैसे इंसानों जैसे दिखने वाले जीव हो या फिर सूक्ष्म माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी क्यों ना हो। और यह भी संभव है कि वो डीएनए और आरएनए बेस्ड ही ना हो, मतलब कि वो रेप्लिकेट तो कर रहे हैं, उनके बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर का भी यही गोल है रेप्लिकेशन करना, बट वो मॉलिक्यूल जो है वो डीएनए नहीं बल्कि कुछ और है। और एज अ रिजल्ट कुछ ऐसे अतरंगी टाइप के जीव क्रिएट हो रहे हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हो। और इसीलिए जब भी कोई एस्ट्रोनॉट space विजिट करके वापस अर्थ पे आता है तो उसे तीन से चार हफ्तों के लिए क्वारंटाइन किया जाता है, सो that अगर बाय चांस कोई भी माइक्रोस्कोपिक जीव उसके साथ अर्थ पर आ गया तो एक नया पैंडेमिक ना शुरू हो जाए। पर अगर let's say कुछ alien ऑर्गेनिजम्स पृथ्वी के साथ ऐसा कुछ कर देते हैं, don't worry, we have a plan for that. Plan काफी सिंपल है लेकिन काफी ज्यादा रिस्क इन्वॉल्व है, and as the saying goes, take the risk और lose the chance of winning. और इसीलिए हम लोग ऐसे सिचुएशन में कैसे प्लान को इंप्लीमेंट करेंगे जो हमने हमारे हिस्ट्री से सीखा हुआ है। If you don't have the tech to fight even, then just fight dirty. और काइंड ऑफ हमें कुछ ऐसा ही करना होगा। फाइट का सबसे फर्स्ट स्टेप होगा use space debris. You see, space debris यानी बेसिकली नॉन कमीशन्ड सैटेलाइट्स और रॉकेट लॉन्च से निकले छोटे छोटे मेटल के टुकड़े। अब इन ऑब्जेक्ट्स का मास भले ही कम हो, लेकिन अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करते करते उनकी स्पीड साउंड की स्पीड से भी कई गुना ज्यादा होती है, which creates a lot of kinetic energy. Essentially space debris में एक स्क्रू जितना छोटे से छोटा टुकड़ा भी किसी टाइटेनियम से बने space में होल करके उसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। सो बस हमें अर्थ के अराउंड एक डीब्रीज से भरा हुआ प्रोटेक्शन लेयर बनाना है, जो हम बना सकते हैं हमारे प्लैनेट के अराउंड घूम रहे ओन सैटेलाइट्स को डिस्ट्रॉय करके। This can be done as a defensive measure to protect ourselves. अब ये shield large amounts of alien spacecrafts को ऑर्बिट में एंटर करने से रोकेगा और जैसे ही ये ऑर्बिटल फाइट की शुरुआत होगी, फिर हम बढ़ेंगे अपने दूसरे स्टेप की ओर, attack during entry. You know, think of this like कि आपका एक फोर्ट है खुद का और आप दुश्मनों को अपने फोर्ट पे कब्जा करने से रोक रहे हो, जैसे हिस्ट्री में पुराने लीडर्स किया करते थे। तो जैसे कोई स्पेसक्राफ्ट अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, तब एयर के साथ हो रहे फ्रिक्शन की वजह से 11,782 डिग्री सेल्सियस जितने टेम्परेचर, जो कि सन के टेम्परेचर्स के मुकाबले दो गुना ज्यादा है, उसे वो टेम्परेचर को फेस करना पड़ता है। एंड इवेंचुअली इतनी एक्सट्रीम हीट और थर्मल एनर्जी स्पेसक्राफ्ट के बहुत से कम्युनिकेशन डिवाइसेस और ऑन बोर्ड सेंसर्स को नाकाम कर देती है। अब अगर alien स्पेसक्राफ्ट्स को भी ऐसे इफेक्ट्स को फेस करना पड़ता है तो उसी समय हम यूज करेंगे terminal high altitude area defence system, जो यूएस की एक anti ballistic missile defence system है, जिससे शॉर्ट, मीडियम और इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स को शूट डाउन करने के लिए डिजाइन किया गया है। इससे होगा यह कि उनके सेंसर्स काम करना बंद कर देंगे। अब अगर सेंसर्स ही नहीं होंगे तो किसी ऑब्जेक्ट को वो डिटेक्ट कैसे कर पाएंगे? और जैसे ही उनके सभी सेंसर्स डीएक्टिवेट हो जाएंगे, फिर आएगी स्टेप थ्री की बारी, Nuclear war. इसमें हम यूज करेंगे गोरिल्ला वॉरफेयर, जो कि best of the best war tactics में से है। बेसिकली इसमें होता यह है कि अपनी एनिमी पर बिना उसके जानकारी के आप हमला कर देते हो। मतलब पहले तो हमारी आर्मी इसको दो टुकड़ों में डिवाइड किया जाएगा। जब पहली वाली टुकड़ी वॉर में हमला करेगी, तब दूसरी वाली टुकड़ी छुपकर दुश्मन का इंतजार करेगी। जैसी एनिमी आर्मी इस वॉर में शामिल हो जाएगा, छुपी हुई फोर्स इन पर अटैक करने लगेगी और दुश्मन का दी एंड हो सकता है। पर एक मिनट, प्लान सुनकर ज्यादा एक्साइटेड या खुश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब तक हमें तो यह पता ही नहीं है कि हमने जिन्हें खत्म करने के लिए जो प्लान्स बनाया वो असल में दिखते कैसे हैं और उनकी जरूरतें क्या हैं। क्या पता हम जो न्यूक्लियर वेपन्स यूज करने का प्लान कर रहे हैं उनका बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है कि वो सभी उन्हें तबाह करने की जगह उन्हें और भी ज्यादा पावरफुल बना रहे हैं। आई I mean mean, ये भी तो हो सकता है ना कि उनका पैरेलल एवोल्यूशन कुछ इसी तरीके से हुआ है। जो चीजें हमारे लिए हार्मफुल है वो उनके लिए हार्मलेस हो और हमारे एनवायरनमेंट में ही उन्हें हमारे ही खिलाफ एक अनफेयर एडवांटेज मिल जाए। पर रुको रुको, इस वॉर के बीच हम एक सिंपल सा रास्ता तो भूल ही गए, जिसे हम आमतौर पर कब से यूज करते आए हैं, you know, दो कंट्रीज के बीच में चल रहे वॉर के टाइम पर भी। यस, दैट्स नेगोशिएशन, यानी पीसफुली आमने सामने बैठकर कम्युनिकेशन करना और प्रॉब्लम का हल निकालना जो कि दोनों के म्यूचुअल इंटरेस्ट में हो। बट <laughs> ये कोई रियल प्लान नहीं है, क्योंकि अब तक किसी भी देश की गवर्नमेंट ने alien invasion के लिए कोई भी प्रोटोकॉल्स नहीं बनाए हैं और नेगोशिएशन के पैरामीटर्स भी सेट नहीं किए। पर उनके बेसिक प्रोटोकॉल्स क्या होंगे उसे हम प्रेडिक्ट कर ही सकते हैं। तो पहला ऑब्वियसली होगा लॉकडाउन, जिसके साथ डील कैसे करने का ये तो हम पिछले दो सालों में अच्छे से सीख ही गए हैं। और अगर सिचुएशन और भी ज्यादा खराब होते हुए नजर आ रही होगी तो दूसरा इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो जाएगा कोल्ड वॉर दौरान बनाए गए बड़े-बड़े बंकर्स, जिसमें लाखों लोगों को आराम से छुपाया जा सकता है।
पर देखा जाए तो ये सब की शायद जरूरत ही ना पड़े, क्योंकि ऐसे लास्ट मोमेंट तक प्रॉब्लम को इतना बढ़ने नहीं दिया जा सकता, राइट? क्योंकि डिस्ट्रक्शन बहुत ही ज्यादा होगा। And that is why we have SETI, जो कई लाइट ईयर्स दूर से आ रहे alien सिग्नल्स को पहले ही डिटेक्ट करके हमें सावधान कर देता है। अब सेटी क्या है और कैसे काम करता है ये सब तो मैंने पहले भी वीडियोस में डिस्कस किया है, पर चलो इसे एक बार शॉर्ट में रिकॉल कर लेते हैं। वेल, सेटी यानी सर्च फॉर एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल इंटेलिजेंस, जिसका खुद का एक रेडियो टेलीस्कोप है, एलन टेलीस्कोप एरे, जिसे 2007 में लॉन्च किया गया था। यह टेलीस्कोप का फंक्शन भी बाकी टेलीस्कोप जैसा ही सिंपल है, पर इसकी खास बात यह है कि 24 घंटे फोर डिफरेंट बैंड्स में एक साथ कई सारे कॉस्मिक स्ट्रक्चर के लो एनर्जी वेव्स को डिटेक्ट करके स्टडी करता है। लेकिन फिर भी रिसेंट ईयर्स में इतने सारे सस्पिशियस सिग्नल्स को ऑब्जर्व करके बिना उस पर कोई रिसर्च किए उन्हें alien सिग्नल्स का नाम दे दिया गया है। और इन न्यूज को सुनकर कई सारे लोगों ने इस पर आंख बंद करके विश्वास भी कर लिया और इन्हीं सस्पिशियस सिग्नल्स की वजह से इन सभी के पीछे का सच समझना काफी डिफिकल्ट हो गया है। और इसीलिए सेटी ने एक ऐसा डिवाइस लॉन्च किया है जिसकी मदद से आप खुद घर बैठ के सिग्नल्स को स्टडी करके ये alien सिग्नल है या नहीं इसका पता लगा सकते हो। और वो डिवाइस है रियो स्केल कैलकुलेटर। इस स्केल को एस्ट्रोनॉमर्स आइवन आलमोर और जिल टार्टर ने डेवलप किया है सो that हमें पता चले कि हुई डिस्कवरी कितनी इंपॉर्टेंट या फिर अर्थ शैटरिंग है। बेसिकली ये स्केल सिग्नल आउटर space से आया है या मैन मेड है, इसे मेजर करके निश्चित करता है। इस स्केल पर जीरो टू टेन तक के नंबर्स है। जीरो यानी नो इंपॉर्टेंस और टेन मतलब extraordinarily important. For example, you know, बीच में एक न्यूज वायरल हुई थी कि मार्स के सरफेस पर एक फेशियल स्ट्रक्चर दिखाई दिया था और जैसे ही ये न्यूज बिना कोई स्टडी किए वायरल हो गई, सभी लोगों ने उस पर आंख बंद करके भरोसा कर दिया। पर जब इसे फर्स्ट स्टेज पर स्टडी किया गया तब उसका रियो स्केल सिर्फ टू था और फर्दर स्टडी के बाद वो जीरो हो गया, क्योंकि रियलिटी में ऐसा कोई स्ट्रक्चर वहां था ही नहीं। वेल, ये तो ऐसी बात हो गई कि हम स्काई में क्लाउड्स देख रहे हैं और कंटिन्यूअसली उसे देखने के बाद हमें उसमें अलग अलग स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, लेकिन रियलिटी में वो स्ट्रक्चर्स तो होते ही नहीं है। This is nothing but a visual illusion. Well, जैसे कि हम सभी जानते हैं, हमारी सेंसेस जो कुछ भी देखती या फील करती है वो सब हमारा ब्रेन इंटरप्रेट करता है, लेकिन कभी-कभी उसके द्वारा किया हुआ इंटरप्रिटेशन गलत साबित होता है और हमें अजीब चीजें दिखाई देने लगती है या एक्सपीरियंस करने मिलती है। अब इन सारे इमेजेस को ही देख लो, इसमें ऐसा नहीं लग रहा कोई बैठा हुआ है, या फिर इसे देखो, इसमें तो पूरा इजिप्ट का पिरामिड ही दिख रहा है। ये सभी एग्जाम्पल्स है पेराइडोलिया के। इसमें इंसान किसी भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में एक पैटर्न ढूंढने की कोशिश करता है। लेकिन एक मिनट, यहां पर सोचने वाली बात यह है कि क्या सच में बाहरी space में मौजूद aliens हम पर हमला ही करेंगे? ऐसा भी तो हो सकता है ना कि वो हमसे कोई मुकाबला करने के बजाय दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हो। We never know. बस हम ऐसा एज्यूम करके चल रहे हैं कि वो हमें हर्ट ही करेंगे। Why? Because इस पृथ्वी में हमारा स्ट्रक्चर डीएनए का इसी तरीके से इवॉल्व हुआ है कि हम हमेशा यही सोचते हैं कि किसी चीज को सरवाइव करने के लिए किसी और को डिस्ट्रॉय होना पड़ता है। और यही silent psychological quest for power and control को हम alien स्पीशीज से भी जोड़ रहे हैं, क्योंकि हमारे अर्थ में भी हमेशा ऐसा ही हुआ है। अब तक जितने भी मोर नॉलेजेबल या एडवांस सिविलाइजेशंस।
दूसरे वीक सिविलाइजेशंस को इन्वेड किए हैं तो उन्होंने हमेशा उन्हें एंस्लेव करके उनके सिविलाइजेशन को लूट कर या डिस्ट्रॉय करके उनका खूब फायदा उठाया। Christopher Columbus का एग्जाम्पल ले लो। जब वो इंडिया की खोज में अटलांटिक ओशन को पार करने निकले थे तब उन्हें इंडिया की बजाय अमेरिका मिल गया। तब कोलंबस ने वहां के नेटिव अमेरिकन को ही इंडियन समझ लिया और नोटिस किया कि वो नेटिव्स टेक्नोलॉजिकली इतने तो एडवांस थे कि किसी भी आउटसाइडर को वहां सेटल नहीं होने देते, और इसीलिए कोलंबस ने उन्हें पहले तो एंस्लेव करवाया और फिर बड़ी बेरहमी से उन सभी को मार दिया गया। लेकिन वक्त के साथ साथ इंसानों की सोच भी बदली। जैसे स्केरसिटी से अबंडेंस आया, वैसे वैसे इंसान ज्यादा ऑल्ट्रुइस्टिक होने लगे। इनफैक्ट आज की तारीख में दुनिया में शायद ही कोई इंसान होगा जो जानबूझकर किसी और का बुरा चाहेगा। So that's genetically and as a result हम साइकोलॉजिकली ज्यादा ऑल्ट्रुइस्टिक होने लगे। बट now what? अगर वो alien सिविलाइजेशंस हम जैसी सोच ना रखती हो, आई I mean mean, हो सकता है कि हम उन पर हमला करें उसके पहले वो हम पे हमला कर दे, तब क्या होगा? वेल, लोगों का यही रिएक्शन टेस्ट करने के लिए 1930s में यूएस में जब एक रेडियो शो पर alien अटैक की फेक न्यूज वायरल हुई थी, तब पूरे यूएस में अफरा तफरी मच गई थी। सब लोग लिटरली घर वर छोड़ के भाग रहे थे। इनफैक्ट कुछ लोग तो ऐसे भी थे जो aliens के हाथों ना मरे इसीलिए खुद सुसाइड करने का रास्ता चुन रहे थे, which clearly shows कि गवर्नमेंट का तो पता नहीं, लेकिन लोग तो क्लियरली रेडी नहीं है। What about you? Are you guys ready for an alien invasion? आपका रिएक्शन क्या होगा अगर ऐसा कोई इन्वेजन हो गया तो? अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नया सीखने मिला, एक लाइक जरूर ठोकना। GetsetflyScience चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन दबाओ ताकि आगे आने वाली हमारी कोई भी वीडियो की अपडेट आप मिस ना कर सकें। Next time friends, till then as always stay curious, keep learning and keep growing. जय हिंद।